इतनी बात आप लोग क्या कर गए हैं, क्लियर कर गए हैं, जो आपको एग्जाम में आनी है वो आप समझ रहे हैं, ठीक है। अब कुछ और बातें कर लेते हैं इसमें कि अगर जैसे वैद्युत क्षेत्र है, वैद्युत क्षेत्र के बारे में अगर विशेष परिस्थितियों के बारे में बात किया जाए, जैसे समतल पृष्ठ है, समतल पृष्ठ वैद्युत क्षेत्र कैपिटल ई के अभिलंबवत है तब क्या होगा, या फिर समांतर है तब क्या होगा। तो इन दोनों दशाओं में अगर बात किया जाए तो इसके बारे में बात करें तो क्या होगा। जैसे अगर अभिलंबवत होगा तो अभिलंबवत होने के साथ साथ क्या होगा, वहाँ थीटा जीरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थीटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर इन परिस्थितियों के संदर्भ में हम बात करें, पृष्ठ अगर लंबवत है तो फाई ई बराबर फार्मूला लगाएंगे इसे सरफेस इंटीग्रल ए, चाहे आप ई ए भी लिख सकते हैं इसको, ई ए कॉस थीटा ऐसे करके, लेकिन अभिलंबवत है तो थीटा की जगह पर आप जीरो रखेंगे और कॉस जीरो का मान कितना होता है, एक होता है, तो केवल ई ए लिख देंगे बस। ऐसे ही आप क्या करेंगे, समांतर के लिए करेंगे, ठीक है। आपको कुल मिला के कोण पता होना चाहिए, कोण पता हो जाए तो यही ई ए के बाद कॉस थीटा लगाइए और थीटा की जगह पर क्या करिए, आराम से मान को रख दीजिए। अगर यही चीज़ विद्यार्थियों समांतर होता, कह देता कि यदि समतल पृष्ठ वैद्युत क्षेत्र के समांतर है और वैद्युत क्षेत्र के अगर समांतर हो जाता पृष्ठ, तो यहाँ पर थीटा की अगर जीरो ना रख करके बल्कि नब्बे रख देते और कास नब्बे का मान जीरो, जीरो होता है, तो यहाँ पर वैद्युत फ्लक्स क्या हो जाता, जीरो हो जाता। अब आपसे यहाँ पर बहुविकल्पी में यानी कि ऑप्शनल में एक नंबर में आपसे पूछा जा सकता है, और जब पूछा जाएगा तो वहाँ कैसे पूछा जाएगा ये समझ लीजिए विद्यार्थियों। जब पूछा जाएगा तो आपसे पूछेगा यदि समतल पृष्ठ है, यदि समतल पृष्ठ वैद्युत क्षेत्र कैपिटल ई के समांतर है तब वैद्युत फ्लक्स क्या होगा, जीरो होगा, एक होगा, अनंत होगा, इनमें से कोई नहीं। तो आप क्या बोलोगे, जीरो होगा। अगर दूसरा प्रश्न यहीं से पूछ लिया कि यदि समतल पृष्ठ वैद्युत क्षेत्र ई के लंबवत है तब वैद्युत फ्लक्स क्या होगा, जीरो होगा, एक होगा, अनंत होगा, इनमें से कोई नहीं। या फिर अब यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए, यहाँ पर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जब अभिलंबवत रहेगा विद्यार्थियों तो फार्मूला आ जाएगा ई ए, फाई ई बराबर क्या हो जाएगा, ई ए। यहाँ पर ना अनंत होगा, ना एक होगा, ना जीरो होगा। इस तरीके से आपको ये बातें याद रखनी है, ठीक है। वैद्युत फ्लक्स के मात्रक के संदर्भ में अगर बात किया जाए तो वैद्युत फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम। क्या होता है, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम होता है। ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। अगर बात किया जाए इसके विमीय सूत्र के बारे में, डायमेंशनल फार्मूला के बारे में, तो होता है एम एल थ्री। क्या होता है, M L three T minus three A minus one. M L three T minus three A minus one वैद्युत फ्लक्स का विमीय सूत्र होता है। अगर इसके मात्रक के संदर्भ में बात किया जाए तो मात्रक क्या होता है विद्यार्थियों, न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम, ठीक है।
इस तरीके से आपको समझ में आना चाहिए वैद्युत फ्लक्स क्या होता है, ठीक है। वैद्युत फ्लक्स की जब जब बात करेंगे, जहाँ जहाँ वैद्युत फ्लक्स की बात आएगी वहाँ वहाँ वैद्युत बल रेखा की बात आएगी। बिना वैद्युत बल रेखा के वैद्युत फ्लक्स का कोई महत्व नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसमें वही वैद्युत बल रेखा की ही कुल मिलाकर के बात की ही जाती है और किसी चीज़ की इसमें बात नहीं होती है। उम्मीद है इतनी बातें आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग आगे इसमें जो ज़रूरी है वो समझना चाहते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं कि और क्या महत्वपूर्ण है इस टॉपिक में, ठीक है। विद्यार्थियों, अगली टॉपिक पर हम बात करने चल रहे हैं गौस की प्रमेय या आप कह सकते हैं गौस का नियम। चाहे तो कह लें गौस के प्रमेय या फिर कहना चाहें तो कह लें गौस का नियम। इसमें थोड़ा सा केवल दो लाइन जानना हमारे लिए ज़रूरी होता है। इसमें होता क्या है, जो हम लोग पढ़ रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंतर्गत, यानी गास की प्रमेय स्थिर वैद्युतिकी में किसी काल्पनिक बंद पृष्ठ से गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स तथा पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश के बीच संबंध बताता है। कौन बताता है? तो गौस की प्रमेय। किसके बीच संबंध बताता है? तो वैद्युत फ्लक्स के बीच, और वैद्युत फ्लक्स के साथ साथ कौन है? जो कुल आवेश है, इन दोनों के बीच क्या करता है? संबंध को बताता है। तो याद रखिएगा, जब जब गास की प्रमेय की बात होगी तो गास की प्रमेय में दो ही चीज़ों की यहाँ बात होगी। एक तो वैद्युत फ्लक्स की बात हो जाएगी, वैद्युत फ्लक्स के साथ साथ जो एक काल्पनिक पृष्ठ मानेंगे, काल्पनिक पृष्ठ पर जो आवेश दिया जाएगा उस आवेश और क्या बता रहे हैं, वैद्युत फ्लक्स, इन्हीं दोनों के बीच के संबंध की चर्चा होगी इस गौस की प्रमेय में। इसकी चर्चा होगी तो इसमें बात होगी जो आपसे वैद्युत पृष्ठ के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, तो यहाँ पर देखना है जो वैद्युत फ्लक्स है और क्या है इसमें जो आवेश है। ये आवेश और वैद्युत फ्लक्स कहाँ है? तो ये एक काल्पनिक पृष्ठ रहेगा। कल्पना करें केवल काल्पनिक पृष्ठ पर जो उपस्थित रहेगा वैद्युत फ्लक्स और आवेश के बीच के संबंध को हम लोग क्या कह देंगे, गास की प्रमेय कह देंगे, ठीक है। यानी कि आवेश, ये जो दोनों बातें हैं, यही दोनों बातों की चर्चा इसमें होती है गौस की प्रमेय में। स्पेशली ये प्रमेय है नहीं, अभी नहीं बता रहे हैं, आपको बता रहे हैं कि इसमें किसके बारे में बताया जाएगा। जैसे आप कोई नियम या प्रमेय जब पढ़ते हैं तो आप कहते नहीं हैं कि सर ये बताइए कि ये किसके बारे में है, आखिर ये प्रमेय है तो किसके बारे में होगी? तो ये गाउस की प्रमेय किसके बारे में? वैद्युत फ्लक्स के बारे में और किसके बारे में बताया गया इसमें? आवेश के बारे में बताया गया स्टूडेंट्स। तो वैद्युत फ्लक्स और आवेश के बारे में कौन बताएगा? गॉस की प्रमेय बताएगी। अब आपसे पूछा जाए कि गॉस की प्रमेय है क्या, तो आप बताएंगे किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स फाई ई, क्या बोलेंगे? किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स फाई ई उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश क्यू का एक बटे एप्सिलॉन not गुना होता है। कहने का मतलब क्या है कि अगर इसके फार्मूले की बात किया जाए तो फाई ई बराबर Q into one upon epsilon naught, यानी कि जो फाई ई है वो क्या है, Q into one upon epsilon naught के बराबर होता है विद्यार्थियों। यही क्या है आपका कूलाम का नियम हो जाता है, ठीक है। और यही कूलाम के नियम की इसमें क्या करते हैं, चर्चा हम लोग करते हैं। और उम्मीद है कि आपको अब ये बातें पूरी तरीके से क्लियर हो रही होंगी। स्टूडेंट्स, हमने आपको बताया कि जो हम पढ़ते हैं गॉस की प्रमेय, तो गॉस की प्रमेय में किसके बारे में पढ़ते हैं, वैद्युत फ्लक्स और आवेश के बीच के संबंध को। तो आप देखिए इसमें जो ये आया है इनका फार्मूला गास की प्रमेय से, उसमें वैद्युत फ्लक्स और आवेश की बात हुई है कि नहीं, आप लोग बताइए, हुई है कि नहीं हुई है? हुई है ना। चलिए अब देखिए इसमें वही आपको बताना चाह रहे हैं कि किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स, यानी पृष्ठ कैसा रहेगा, क्लोज, क्लोज्ड सरफेस रहेगा, ठीक है। किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स फाई ई, ठीक है, उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध, उस पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश का, यानी जो कुल आवेश है, आवेश का एक बटे एप्सिलॉन not गुना होता है। ये आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। अब आपसे जब फार्मूले की बात की जाएगी तो आप कह देंगे गास की प्रमेय का फार्मूला होता है phi E equal Q into one upon epsilon naught. उम्मीद है इतनी सारी बातें आपको क्लियर हो रही होंगी। और यही इसमें आपको बताना है विद्यार्थी, जब आपसे पूछा जाएगा कि गास की प्रमेय बताइए तो गास की प्रमेय में आप बताएंगे कि इसमें क्या होता है, किसी काल्पनिक पृष्ठ पर या किसी काल्पनिक पृष्ठ से गुजरने वाले वैद्युत फ्लक्स तथा पृष्ठ द्वारा परिबद्ध कुल आवेश के बीच के संबंध को बताता है। कौन? गास के प्रमेय। फिर इतना लिखते हुए आप लिखेंगे कि इसके अनुसार किसी पृष्ठ से गुजरने वाला, किसी पृष्ठ से गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स कामा फाई ई, ठीक है, उस पृष्ठ से परिबद्ध कुल आवेश का एक बटे एप्सिलॉन not गुना होता है। बात इतने से भी नहीं बनेगी, आप अंत, अंत में एक लाइन और लिखेंगे कि यदि किसी बंद पृष्ठ डी ए या ए कह दें, किसी बंद पृष्ठ ए से परिबद्ध आवेश कितना है, ए है, परिबद्ध यानी इसके चारों ओर कितना आवेश है, क्यू है, ठीक है, तो इससे निर्गत कुल वैद्युत फ्लक्स, तब आपसे बात किया जाएगा कुल वैद्युत फ्लक्स की, तो आप बताएंगे कुल वैद्युत flux phi E equal Q upon epsilon naught. इस तरीके से ये क्या हो जाएगा आपका, ये प्रूफ हो जाएगा। आप लोगों के लिए कई बार यही चीज़ जब हम पढ़ते हैं तो ऐसे भी लिख दिया जाता है, देखिए फाई ई बराबर एक फार्मूला और होता है। फाई ई के संदर्भ में आप चाहें तो ऐसे भी लिखते हैं, E vector dot D A vector, लेकिन इसी के बराबर क्या लिख सकते हैं आप, क्यू अपान एप्सिलॉन not, क्योंकि क्यू का जब एक में गुणा करेंगे तो क्यू आएगा अपान में एप्सिलॉन not. जब फाई ई के बराबर ये भी है और फाई ई के बराबर ये भी है, तो हम ये नहीं कह देंगे फाई ई के बराबर ये दोनों हैं, बताइए। तो इस तरीके से आप लिख देंगे अर्थात करके, और ये पूरा प्रूफ हो जाएगा, आ जाएगा यह नियम। उम्मीद है कि अब आप लोग क्या किए होंगे, जान गए होंगे कि गॉस की प्रमेय क्या है। क्लियर हो गई टॉपिक। अब हम लोग आगे बढ़ेंगे इसमें और डिटेल में समझना चाहेंगे क्या दिया है क्या नहीं दिया है इसमें। विद्यार्थियों, हम लोग बात कर रहे थे गौस की प्रमेय के बारे में। गौस की प्रमेय के संदर्भ में चर्चा करते हुए हमने आपको बताया था कि phi E equal Q upon epsilon naught आया था। आप लोगों ने इतना तो पढ़ा था गास की प्रमेय के संदर्भ में, लेकिन उसके बाद अब हम आपको पढ़ाने चल रहे हैं गास की प्रमेय के अनुप्रयोग। गौस के प्रमेय के अगर अनुप्रयोग के संदर्भ में चर्चा करें विद्यार्थियों, तो सबसे पहले आपको बताएंगे अनंत लंबाई की एक समान एक समान सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। पहली हेडिंग आपकी ये रहेगी अनुप्रयोग के संदर्भ में। गास की प्रमेय के अनुप्रयोग को लेकर के हर, हर साल हर वर्ष आप देखते होंगे एक ना एक टॉपिक आपके एग्जाम में आती है, तीन नंबर की कम से कम आएगी, ये जान जान लीजिए आप लोग। तो इस बार भी हम लोग क्या करेंगे, सारा टॉपिक एक एक क्रम में बारी बारी से पढ़ेंगे। तो पहली हेडिंग है अनंत लंबाई की एक समान सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, जैसा कि आप लोग चित्र में देख रहे हैं। ठीक है, चित्र में बात करें इससे पहले विद्यार्थियों आपको बता दें थोड़ा सा कि जैसे कोई आवेश है क्यू, क्या है आवेश है क्यू, और लंबाई है स्मॉल एल, क्या है लंबाई स्मॉल एल, किसी रेखा पर एक समान रूप से वितरित हो, आवेश क्या है क्यू है, और एल क्या है, एल लंबाई है, एल क्या है लंबाई है, एल लंबाई की किसी रेखा पर एक समान रूप से वितरित हो, कौन, यही आवेश एक समान रेखा पर क्या हो वितरित हो, तो प्रति एकांक लंबाई पर वितरित आवेश को, जो प्रति एकांक लंबाई पर जो आवेश वितरित होगा, जैसे ये है प्रति डस्टर है, प्रति एकांक लंबाई पर जो वितरित है आवेश, इसी को हम क्या कह देंगे, इसी को कह देंगे रेखीय घनत्व। थोड़ा सा रेखीय घनत्व जानना जरूरी है विद्यार्थियों, क्योंकि इसमें ये यूज है। और रेखीय घनत्व का फार्मूला होता है lambda equal Q upon L. क्या होता है, lambda equal Q by L, means lambda से इसको डिनोट करते हैं, इसको रेखीय घनत्व को प्रदर्शित करते हैं। विद्यार्थियों अब हम लोग बात क्या करने चल रहे हैं, अब हम बात करने चल रहे हैं कि जैसे कोई एक बिंदु P है, इसमें देखिए अगर आप ध्यान से समझना चाहें तो पूरी बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगी। यहाँ पर क्या है, एक बिंदु P है, इस बिंदु पर हमें क्या करना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। और वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए हमने क्या किया है, आपको बता दें, एल लंबाई का समाक्ष गौसियन बेलनाकार पृष्ठ खींचते हैं, ठीक है, और इस पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का परिमाण कैपिटल ई क्या है, एक समान है, और त्रिज्या क्या होगी, बाहर की ओर इसकी दिष्ट है। त्रिज्या आप देखें तो बाहर की तरफ हमने लिया हुआ है, ठीक है। और आपको बताना क्या चाहते हैं, इस पृष्ठ पर लिए गए किसी भी क्षेत्रफल अवयव डी ए के लिए वैद्युत क्षेत्र कैपिटल ई वेक्टर तथा क्षेत्रफल वेक्टर डी ए वेक्टर एक ही दिशा में होंगे। देखिए ई वेक्टर और क्या है, डी ए वेक्टर, ये दोनों क्या होंगे, एक ही दिशा में होंगे, यानी इनकी दिशाओं में परिवर्तन नहीं होगा, दोनों की डायरेक्शन एक होगी, यानी दोनों क्या होंगे, अनुदिश होंगे। इतनी बात आप समझ रहे हैं। अब हम आपको बताना क्या चाहते हैं, आपको बताना ही चाहते हैं, पहले आप समझिए वैद्युत फ्लक्स के बारे में। किसके बारे में? वैद्युत फ्लक्स के बारे में। वैद्युत फ्लक्स के संदर्भ में जब हम लोग समझना शुरू करते हैं विद्यार्थियों, तो पहली बात इसे याद रखिएगा रेखीय घनत्व के संदर्भ में। अब आपको बता रहे हैं वैद्युत फ्लक्स के बारे में। वैद्युत फ्लक्स में क्या फार्मूला पढ़ते हैं, जैसे तो डी फाई ई बराबर क्या होता है formula, E vector dot D A vector होता है, E vector dot D A vector. आप इसे ऐसे लिख सकते हो, या अगर आप चाहो तो इसे ऐसे लिख सकते हो, E dot D A cos theta. अब आप देखें अगर तो थीटा की जगह यहाँ पर कोण कितना बनेगा दोनों के बीच में, ई और डी ए के बीच में कोण बन रहा है जीरो, तो यहाँ से आप चाहें तो लिख सकते हैं आगे E dot D A cos zero degree, और कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, तो यहाँ पर क्या लिख लेंगे, ई डी ए लिख लेंगे। उम्मीद है इतनी बात आपको क्या हो गई होगी, क्लियर हो गई होगी। अब इसी तरीके से गॉसियन पृष्ठ से गुजरने वाले अगर वैद्युत फ्लक्स की अगर बात किया जाए तो वहाँ पर आप क्या करोगे, वहाँ पर आप ऐसे लिखेंगे phi E equal surface integral E vector dot D A vector. आपको ये बात क्लियर हो रही होगी और पूरा समझ में आ रहा होगा क्या इसमें हम कहना चाहते हैं। अगर आप और कुछ लिखना चाहें तो इस ई डी ए के प्लेस पर आप डायरेक्टली बिना वेक्टर के लिख सकते हैं ई डी ए। क्या लिख सकते हैं, ई डी ए। ऐसे हम कह रहे हैं, जैसे फाई ई इक्वल आप चाहें तो ऐसे लिख लें ई डी ए, इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ से देखें तो ई है, यहाँ पर ई कांस्टेंट है, और समाकलन का नियम क्या कहता है कि जो भी कांस्टेंट है वो बाहर आ जाएगा। अगर ये बाहर गया तो यहाँ क्या आ जाएगा, डी ए आ जाएगा, और ये आपका चल रहा है। उम्मीद है इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। विद्यार्थियों, बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है आप लोग बताएंगे मुझे?
आप लोगों ने पढ़ा हुआ बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल और पढ़ते ही चले आ रहे हैं लगातार। बेलन के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल होता है टू पाई आर एल होता है। क्या होता है? टू पाई आर एल, ठीक है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये जो वैल्यू है, इतने की वैल्यू अगर देखी जाए तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये जो वैल्यू है इतने की वैल्यू अगर लिखना चाहें तो इसको लिख सकते हैं टू पाई आर एल के इक्वल। आप ना लिखें, आप अगर चाहें तो इसको डेरिवेशन में ना लिखें, आपके समझने के लिए हम बता रहे हैं, परंतु किताबों में डायरेक्ट आपको ये लाइन मिलेगी, ई, ई लिखा मिलेगा और फिर ऐसे ब्रैकेट में लिखा मिलेगा इतना, ये डी ए के प्लेस पर क्या लिख देंगे, टू पाई आर एल लिखा हुआ मिलेगा। इस तरीके से ये इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगा। और यही आपको इसमें क्या करना था, समझना था। आगे क्या समझना है हम लोग वो भी देखेंगे। पहले तो आप ये बताइए, ये, ये लाइन आपको समझ में आई कि नहीं आई। फाई ई इक्वल क्या हो जाएगा, E dot two pi R L, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग जानते हैं गॉस की प्रमेय। गॉस की प्रमेय क्या होती है विद्यार्थियों, गॉस की प्रमेय होती है phi equal Q upon epsilon naught. क्या होता है, क्यू अपान एप्सिलॉन not. और यहाँ से अगर आप देखें तो क्यू की वैल्यू क्या निकाल लेंगे, लैम्बडा एल निकाल लेंगे। तो अगले स्टेप पर अगर आप चाहें तो इसी फाई ई इक्वल क्या लिख दें, क्यू की जगह पर लैम्बडा एल अपान में क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन not, समीकरण दो हो जाएगा। अब आप देखिए बहुत बड़ा डेरिवेशन नहीं होगा, आपको करना क्या है इसमें कि अब आप इस मिटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम आपको एक बार अभी शॉर्ट में फिर समझा देंगे, आप देखते रहिए, बस हो गया। करना क्या है, समीकरण एक और दो में अगर आप देखें तो एक और दो में एक बात तो कॉमन है कि यहाँ पर बायां पक्ष दोनों का क्या है, बराबर है। और समीकरण के जब बायां पक्ष आपस में बराबर हो जाता है तो दाएँ पक्ष भी आपस में क्या हो जाते हैं, बराबर हो जाते हैं। तो हम लोग इसको और इसको बराबर दिखाएंगे। तो यहाँ लिखा है E vector dot two pi R L और इधर क्या लिखा है, lambda L upon epsilon naught. यहाँ से आप देखें तो एल से एल क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। और ई के प्लेस पर ई, ई आपको फाइंड आउट करना है। ई जब आपको फाइंड आउट करना रहेगा विद्यार्थियों तो यहाँ से आप क्या प्राप्त कर लेंगे ये बताइए हमको। ऊपर कितना बच रहा है आपका, सिर्फ लैम्बडा बचेगा क्योंकि एल कट चुका है, बाकी की सारी वैल्यू कहाँ आ जाएगी, नीचे आ जाएगी, कुछ इस तरीके से। यानी कि लैम्बडा अपान क्या हो जाएगा, ये लैम्बडा अपान कितना हो जाएगा, टू पाई आर एल और क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन not हो जाएगा। इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी। अब आप चाहें अगर, देखिए यहाँ पर गलती हो रही है हमसे, हमको एल नहीं लिखना है, ठीक है, क्योंकि एल क्या हो चुका है, कैंसिल हो चुका है। अब आप क्या करोगे वो देखो, हम दोबारा समझा देंगे एक बार, देख देख लीजिए पहले पूरा। अब आप क्या करोगे यहाँ से, अगर आप लिखना चाहो तो इसे लिख सकते हो कुछ इस तरीके से, ऐसे one upon two pi epsilon naught dot कितना बचा है अभी, एल, एल लैम्बडा अपान में क्या बचा है, आर बचा है। आप क्या करें, अंश और हर में दो का गुणा करा दें, ऐसे दो का ऊपर भी दो का नीचे भी, दो दूनी कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहाँ कितना लिख सकते हैं अगले स्टेप पर, चार लिख सकते हैं। तो वन अपान टू टू जा फोर, फोर पाई एप्सिलॉन not और क्या टू लैम्बडा अपान में क्या हो जाएगा, आर, क्योंकि यहाँ पर दो का गुणा हो चुका है। ये लाइन यहाँ नहीं लिखी जाती वैसे, तो ये आपका क्या है कि यहाँ से वैद्युत क्षेत्र क्या हो जाता है, प्रूफ वो हो जाता है विद्यार्थियों, और आपको समझ में भी आ रहा होगा। देखिए अब आपको क्या याद रखना है एग्जाम के लिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहे हैं, थोड़ा सा इंक ख़त्म हो गई है मार करके, कोई बहुत ज़्यादा इसमें खास है नहीं, केवल दोनों इक्वेशन रट लीजिए, पूरा क्लियर हो जाएगा। अगर आपको इक्वेशन रट गया, इक्वेशन अगर आप याद रखे हैं तो पूरी की पूरी बात क्या हो जाएगी, प्रूफ हो जाएगी। अगर आपको इक्वेशन नहीं याद रहा तो नहीं याद आएगा। इक्वेशन था क्या, इक्वेशन था phi E equal E dot two pi R L, और दूसरा इक्वेशन क्या था स्टूडेंट्स, तो दूसरा इक्वेशन था इसमें phi E equal lambda L upon epsilon naught. समीकरण एक और दो, और यही समीकरण एक और दो में हमें क्या करना था कि देख रहे थे कि बायां पक्ष आपस में बराबर था, और जब बायां पक्ष आपस में बराबर होता है तो दाहिना पक्ष भी क्या हो जाएगा, आपस में बराबर हो जाएगा। कुछ इस तरीके से हम बता दे रहे हैं आपको, एक बार और देख लीजिएगा थोड़ा सा। सबसे पहले जो हम बात किए थे वो था रेखीय घनत्व के टर्म में, वो था लैम्बडा इक्वल कितना था, क्यू बाई एल था। ये बात आपको याद रखनी है। इसी, इसी को प्रूफ करते समय एक बात बताए थे, phi E equal E dot two pi R L, समीकरण एक था। और समीकरण दो में हमने क्या बताया था, phi E equal lambda L upon में क्या था, एप्सिलॉन not, ये बात आ गई थी। उसके बाद हमने क्या कहा था कि इसी को समीकरण आप क्या कर लें, दो बना लें। ये लैम्बडा एल आया कहाँ से, लैम्बडा एल दरअसल हमने कहाँ से रखा, तो पहले ये देख लीजिए, ये आया ऐसे। कूलाम गास की प्रमेय क्या कहती है कि फाई ई, ई बराबर होता है क्यू अपान एप्सिलॉन not. आप क्या करें, गास की प्रमेय में यही क्यू की जगह क्या लिख सकते हैं, लैम्बडा एल। तो अगले स्टेप पर हमने क्या किया, phi E equal lambda L लिख दिया, अपान में क्या लिखा, एप्सिलॉन not रख दिया। समीकरण क्या हो गया, दो। अब आप क्या करें, इसका बायां पक्ष आपस में बराबर है तो दाहिना पक्ष भी क्या होगा, आपस में बराबर हो जाएगा। और जब समीकरण एक और दो में देख ही रहे हैं कि बाएं पक्ष आपस में बराबर हैं, तो गणितीय नियम भी तो होता है कि अगर बायां पक्ष आपस में बराबर है तो दाहिना पक्ष भी क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो इन दोनों को आपस में हम क्या कर देंगे, बराबर दिखा देंगे। और जैसे ही बराबर दिखाएंगे, इसको यहाँ लिखा है E into two pi R L और इधर क्या लिखा lambda L upon epsilon naught. तो यहाँ से अगर ई अगर फाइंड आउट करना हुआ तो एल से एल तो कट गया, बचा क्या, lambda upon two pi R epsilon naught. यहाँ से आप क्या करें, अगले स्टेप पर यहाँ दो से गुणा करा दें, और जब दो से गुणा कराएंगे तो ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught dot two lambda upon R. ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। यानी कि देखिए है सब कुछ वही, आप देखें काटें तो दो दूनी चार, आपका दो भी है, ऊपर लैम्बडा है वो भी है, आर है, आर है, ये देखिए पाई है, पाई भी लिखा हुआ है, एप्सिलॉन not भी लिखा हुआ है। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, यहाँ पर प्रूफ कर देते हैं फोर पाई एप्सिलॉन not और क्या है ये टू लैम्बडा अपान आर. तो इस तरीके से अनंत लंबाई की एक समान सीधे तार के निकट वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता के लिए हम लोगों ने व्यंजक प्राप्त कर लिया। ठीक है, ऐसे ही करके अभी दो तीन चीज़ें और हमको प्रूफ करनी है, हम लोग उसका भी निगमन समझेंगे। अभी ये पहला था, तो पहले में आपको क्या समझना था, समीकरण एक और दो। समीकरण एक और दो में क्या करना है, बस आप देख लीजिए फाई ई के बराबर ये भी है और ये समीकरण दो भी फाई ई के बराबर है। तो कुछ नहीं करना है इसमें, जब एक और दो आपस में बराबर हो गए हैं तो आप क्या करिए, जब बाएं पक्ष आपस में बराबर हैं तो दाहिने पक्ष भी आपस में बराबर होंगे, और जैसे ही आप दाएं पक्ष को आपस में बराबर दिखाएंगे तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ से हम क्या करेंगे, ई की वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे। ये देखिए ई बराबर क्या करेंगे, यहाँ से ये लैम्बडा लिखा हुआ है, ये टू पाई आर आया नीचे और एप्सिलॉन not पहले से लिखा हुआ था, और अंश और हर में आप क्या कराइए, दो से गुणा करा दीजिए और इस तरीके से प्रूफ हो जाता है। ठीक, अब हम लोग अगली प्रूविंग समझे, समझेंगे। ठीक है, थैंक यू.